हेलो फ्रेंड्स तो देखिए आज मैं बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बनाना बताऊंगी आपको स्वेटर के लिए। तो देखिए इस तरह से एक फंदा मैंने साइड में दो सिलाइयाँ बुनने के बाद उल्टी सीधी और ये बनाया है। तो एक उतारा और फिर एक आगे की तरफ़ गांठ करके और इन तीन फंदों को इस तरह से लास्ट के फंदे को आगे की तरफ़ से बुन दिया और अब ये दो फंदे बचे हैं मेरे, इनके एक बुन के और एक ऐसे धागा करके दूसरा फंदा भी बुन दूँगी। तो ये तीन हो गए पहले की तरह और अब आगे के फंदा देखिए इस तरह से गांठ बना ली मैंने और फिर पीछे किया, फिर एक, दो, तीन, चार चार फंदा बुने मैंने, फिर ऐसे फंदा ऊपर से लिपेटा सिलाई पे और फिर इस फंदे के साथ दो फंदा आगे का एक कर दिया आगे से और फिर एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे बुन लिए तो जैसे स्टार्ट में मैंने ये एक, देखिए ये तीन फंदे बनाए और ये एक आगे की तरफ़ उल्टा फंदा बुना तो उसी तरह से गिनकर फिर चार बुने और फिर इस तरफ़ सिलाई पे फंदा बना के दो का एक करके और फिर चार बुन लिए। और फिर इसके बाद एक गांठ बनाऊंगी मैं, फिर पीछे धागा करके तीन फंदों को लास्ट के फंदे से इस तरह से और फिर इस तरह एक बुनकर और एक सिलाई पर लपेट कर धागे को आगे का फंदा बुन दूँगी, जिससे तीन हो जाएंगे हमारे। फिर एक उल्टा फंदा बुन लूँगी, फिर पीछे की तरफ करके इस तरह से चार फंदे गिनकर बुन लूँगी। दो, तीन, चार। चार फंदे बुनने के बाद इस तरह सिलाई पे धागा लपेटूंगी और दो का एक बना दूंगी, जिस तरह से यहाँ पे बनाया था। और फिर मैं चार फंदे, एक, दो, तीन और चार, चार फंदे बुन लूँगी। फिर आगे की तरफ धागा करके एक फंदा उल्टा बुन लूँगी, फिर पीछे की तरफ धागा करके तीन फंदों से लास्ट के तीसरा फंदे से आगे के फंदे को इस तरह से फिर सिलाई पे धागा लपेट कर इस तरह से आगे के फंदे को बुन दूँगी। फिर एक उल्टा फंदा बुनूँगी, फिर पीछे की तरफ इस तरह से सारी सिलाई के फंदों को इस तरह से सारे फंदे बुनती चली जाऊंगी मैं। और जो उल्टी सिलाई है हमारी, उस सिलाई को देखिए इस तरह से मैंने लास्ट के दो सादा बुन लिए और फिर ये फंदा जो पीछे का है, एक सादा बुनकर एक सादा बुन लूँगी और तीन फंदे ये उल्टे उल्टे बुन लूँगी। फिर एक फंदा जो पीछे को है, इसे सादा बुन दूँगी। फिर आगे की तरफ़ धागा करके बीच के फंदों को मैं इसी तरह से उल्टे उल्टे बना लूँगी, जो चार हमारे हैं ये, और ये सिलाई पे बढ़ाकर बनाया हुआ वाला भी बुन लूँगी सादा उल्टा उल्टा। उसके आगे के भी सारे सादा फंदे बुन लूँगी उल्टे उल्टे इस तरह से। ये देखिए पीछे को जो सीधी तरफ़ हमारी गांठें होंगी तो उसको मैं इस तरह से सीधा फंदा बुन दूँगी और सारे फंदे आगे की तरफ़ धागा करते हुए उल्टे उल्टे बना लूँगी इसी तरह से सिंपल। और उल्टे फंदे उल्टे और सीधे सीधे इसी तरह बुनती चली जाऊँगी पूरी सिलाई उल्टी तरफ़ से। और लास्ट में एक उल्टा एक सीधा बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट सिलाई जो हमारी है थर्ड, उसे देखिए इस तरह से शुरू के फंदों को उतारूँगी, फिर उल्टा फंदा कर लूँगी दूसरा, फिर पीछे की तरफ़ करके ये तीनों फंदे मैं सादा बना लूँगी, जिसका लास्ट में डिज़ाइन बनाती हूँ। दो फंदे के ऊपर से उतार के लास्ट का, और फिर आगे उल्टा फंदा एक बुन लूँगी तीन सादा बुनने के बाद। और जहाँ पे मैंने ये चार फंदे बुने थे इस तरह से, तो देखिए ये जहाँ पे सादा बुने थे तीन मैंने बुन लिए हैं, और ये चार और पाँच, पहले मैंने यहाँ पे चार बुने थे, अब पाँच, और ये एक और फंदा सिलाई पे लपेट कर आगे के दो से एक कर दूँगी मैं। फिर यहाँ पे चार बुने थे पहले मैंने, अब तीन रह जाएँगे, और फिर तीन फंदे को बुनने के बाद एक उल्टा फंदा, और फिर जो तीन फंदों से डिज़ाइन बनाया था वो इस तरह से सादा सादा और एक उल्टा फंदा। फिर उसके बाद पाँच फंदे, एक दो तीन चार और पाँच। पाँच फंदों को बुनने के बाद इस तरह से सिलाई पे लपेट दूँगी फंदे को और आगे के दो फंदों को इस तरह से बुन दूँगी एक में और फिर तीन फंदे सादा बुन लूँगी मैं गिनकर। उसके बाद एक उल्टा फंदा, फिर उसी तरह से तीन फंदों के डिज़ाइन को सादा, फिर आगे एक फंदा उल्टा, फिर एक सीधा। और जो उल्टी सिलाई मैंने बुनी थी सेकंड, उसको मैं इसी तरह से बुनती चली जाऊंगी, उल्टे फंदे उल्टे और सीधे सीधे। इस तरह से देखिए साफ दिखने लगा है। जो फंदे हमारे सादा हैं, सीधे हैं, सीधे और उल्टे उल्टे लास्ट तक मैं इसी तरह से बुनती चली जाऊंगी पूरे फंदों को। नेक्स्ट सिलाई हमारी ये फिफ्थ सिलाई होगी हमारी। तो देखिए इसे मैं एक उल्टा एक सीधा शुरू में बुन लूँगी इस तरह से। फिर ये जो तीन की है हमारी सिलाई, इस बार फिर पहले की तरह ही देखिए लास्ट के तीसरे फंदे से इस तरह आगे से बुन देना और फिर बीच में इस तरह से सिलाई पे धागा लपेट कर प्लस कर देना और फिर आगे गांठ और ये फंदे सादा सादा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। पहले हमारे चार थे, पाँच हुए छः और अब सात हो जाएंगे फंदे ये इस तरह से। और ये धागा फिर लपेटेंगे और फिर दो का एक फंदा बना लेंगे इस तरह से और फिर हम दो फंदे बुन लेंगे इस तरह से सादा। फिर आगे फंदा उल्टा, इसी तरह से आगे के ये तीन बुन देंगे, पीछे के फंदे से आगे में इस तरह बुनते हुए एक बुन दूंगी और फिर सिलाई पे धागा एक प्लस करते हुए फंदा, फिर आगे का बुन दूंगी, फिर एक उल्टा फंदा और फिर ये फंदे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सेवन यानी सात। और फिर दो फंदों का एक बना लूँगी मैं इस तरह से बुन के और फिर दो फंदे बुन लूँगी मैं इस तरह से। आगे एक फंदा गांठ और फिर आगे डिज़ाइन को इसी तरह से पीछे के फंदे को आगे की तरफ़ से इस तरह और एक फंदा बुनकर दूसरा और फिर धागा सिलाई पे इस तरह से बनाकर आगे के फंदे को बुन के लास्ट में एक उल्टा एक सीधा फंदा। छठी सिलाई हम इसी तरह से बुनते चले जाएँगे जैसे पहली और तीसरी बुनी है तो उसे हम उल्टे फंदे को उल्टा और सीधे को सीधा। देखिए सेवेंथ रो यानी सेवेंथ सातवीं सिलाई हम इस तरह से बनाएँगे लास्ट के उल्टे और सीधे उसी तरह से। और जो तीन फंदे हमारे हैं उनको सादा सादा। ये डिज़ाइन हम हर सिलाई में नहीं बनाएँगे क्योंकि ये ठीक से देखने में अच्छी नहीं लगेगी, तो इन फंदे को सादा सादा और ये उल्टा फंदा और ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब सात फंदे बुनने के बाद इस तरह से धागा बनाऊंगी सिलाई पे और आगे उसी तरह से दो फंदों का एक फंदा और यहाँ पे बस एक फंदा बुनूंगी, फिर एक फंदा उल्टा, फिर इसी तरह से तीन फंदे सादा सादा, फिर एक फंदा उल्टा और फिर जिस तरह से यहाँ पे सेवन फंदे सादा बुने हैं उसी तरह से यहाँ पे भी सेवन फंदे सादा बुन लूँगी। सेवन फंदे बुनकर उसी तरह से धागा सिलाई पे और इस तरह से दो का एक और एक फंदा सादा और एक उल्टा फंदा। तो इसी तरह से देखिए उल्टी सिलाई को हम उसी तरह से बुनते चले जाएंगे। अब हमारी ये नाइन्थ रो है, यानी उल्टी सिलाई हमने सादा सादा बुन ली थी। इसमें भी फिर हम उसी तरह से एक उल्टा एक सीधा शुरू में और ये तीन फंदों का डिज़ाइन इसी तरह से हमारा बनता चला जाएगा, जिस तरह से हम दो बार बनाते चले आए हैं। फिर एक उल्टा फंदा, और आगे का डिज़ाइन भी हम इसी तरह से बनाते चले जाएँगे। ये जो फंदे मैं बुन रही हूँ, पहले सेवन थे, एट हुए, इस बार एट और ये लास्ट में फिर नाइन हो जाएँगे इस तरह से धागा लपेट कर ये। और ये जो लास्ट के जो दो फंदे बचे हैं, इनका मैं दो का एक बना लूँगी इस तरह से। और दो का एक बनाने के बाद फिर उल्टा फंदा, फिर इन तीन का डिज़ाइन उसी तरह से पीछे के फंदे से आगे के फंदे से उतार के और फिर इस तरह से प्लस करके फंदे और आगे का बुन देना, फिर एक उल्टा फंदा और फिर ये इस तरह से बुन लूँगी आगे के। तो नाइन्थ रो बुनने के बाद टेंथ हमने उल्टी उल्टी बुन ली है, इलेवन। अब देखिए ये उसी तरह से एक उल्टा एक सीधा और ये तीन फंदे सादा सादा, फिर एक उल्टा। अब ये हम यहाँ पर देखिए हमारे एक तरफ सारे फंदे प्लस होते हुए चले गए और एक तरफ माइनस, तो हम अब इस तरह से लास्ट में डिज़ाइन बनाएंगे ये इस तरह से और इस तरह से हर जो जाली हमने बनाई है स्वेटर में उससे इस तरह से फंदा बनाते चले जाएंगे धागे से वूलन के, जिससे हम स्वेटर बुन रहे हैं। हर जाल से हम इसी तरह से फंदा बनाने के बाद इस तरह से बुन देंगे। ये इसको बुनने के बाद हम इसे आगे के फंदे से इस तरह से बुन देंगे ये। और आगे जो हमारे फंदे हैं स्वेटर के डिज़ाइन में तो उन्हें हम सादा सादा बुनते चले जाएंगे गिनकर। तो एक उसके साथ प्लस माइनस होके दो का एक हो गया था, तो एक दो एक ये, ये दो का एक हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छ और फिर सॉरी, यहाँ पे मैं डिज़ाइन बनाऊँगी। तो देखिए ये मैं चार फंदे बुनने के बाद इस तरह से जाल बनाकर और फिर इस तरह से आगे दो के प्लस कर दूँगी और फिर चार फंदे गिनकर बना लूँगी ये इस तरह से। और ये फिर चार फंदे बुनने के बाद एक उल्टा फंदा, फिर तीन ये सादा फंदे, फिर एक उल्टा फंदा और फिर उसी तरह से डिज़ाइन जैसे मैंने दूस पहले डिज़ाइन में बनाया था। इस तरह से सिंगल फंदे से बुनकर और फिर एक बार और बुनकर फिर उसे सिलाई के फंदे से दो का एक बना लूँगी इस तरह से। और आगे फिर चार फंदे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे बुनने के बाद इस तरह से फिर सिलाई पे लपेटूँगी फंदे, फिर दो का एक बना दूँगी इस तरह से और फिर चार फंदे गिनकर बुन लूँगी मैं इसी तरह से। चार फंदे गिन के बुनने के बाद एक उल्टा फंदा इस तरह से और फिर सादा एक। उल्टी सिलाई हमने उसी तरह से बना ली, सादा सादा, उल्टे के उल्टे, सीधे के सीधे, जैसे हम हर बार में बनाते चले आए। और देखिए बीच में इस तरह से जैसे हमने शुरू में बनाया था डिज़ाइन, ये चार फंदे बुनकर एक जगह में प्लस करना और एक जगह माइनस, दो का एक, और तो उसी तरह बुन लेंगे। और इस तरह से देखिए शुरू में एक उल्टा एक सीधा बुनने के बाद में ये तीन फंदों का उसी तरह से डिज़ाइन बनाते चले जाएँगे जितना हमें डिज़ाइन चाहिए होगा। और फिर एक उल्टा फंदा और फिर ये हम इधर हमारा एक प्लस होता जाएगा पहली डिज़ाइन की तरह, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे बुनने के बाद इस तरह से मैं लपेट कर ये आगे इस तरह दो का एक कर दूँगी और आगे फंदे तीन बुन लूँगी मैं इस तरह से गिनकर।
फिर एक उल्टा फंदा और फिर उसी तरह से बीच के डिज़ाइन को तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा पहला डिज़ाइन था, उसी तरह से ये दूसरा डिज़ाइन भी मैं बना लूँगी। यहाँ पर भी इसी तरह से वूलन के धागे को इस जाल से बनाते हुए जैसा हमने पहले डिज़ाइन बनाया था उसी तरह से जाल से धागा इस तरह से बनाते हुए पूरा इसी तरह से बनाती चली जाऊँगी मैं। और फिर इस तरह से सिंगल फंदे से एक बार बुन लिया, फिर इसे सिंगल फंदे से और फिर इसको प्लस के बजाय माइनस कर लूँगी आगे के फंदे के साथ। और फिर ये चार फंदे यहाँ पर तीन और बुन के चार प्लस करके इस तरह से बुन लूँगी मैं चार। फिर इस तरह से सिलाई पे एक फंदा बनाकर और फिर दो का एक बना लूँगी और फिर चार फंदे, एक, दो, तीन और ये चार गिनकर बुन लूँगी। फिर एक उल्टा फंदा, फिर इस तरह से ये तीन फंदों का डिज़ाइन जो मैं हर बार में बनाती चली आ रही हूँ इसी तरह से। फिर एक उल्टा फंदा और फिर ये दूसरी आगे का डिज़ाइन भी इसी तरह से बना लूँगी।
और फिर इसको भी आगे के फंदे के साथ इस तरह से बुन दूँगी दो का एक और एक, दो, तीन और एक फंदा वो तो चार फंदे बुनकर और फिर धागा लपेट लूँगी सिलाई पे प्लस करते हुए फंदे को और ये दो के एक बुन दूँगी आगे के फंदे, फिर एक, दो, तीन, चार। चार फंदे बुनने के बाद आगे उल्टा फंदा और लास्ट में तीन फंदों का डिज़ाइन। और फिर लास्ट में एक उल्टा एक सीधा। उल्टी तरफ़ से मैं हर बार की तरह ही बुनती चली जाऊँगी। इसी तरह से जैसे अभी तक बुनती चली आई और देखिए ये यहाँ पर चार फंदों के बाद हर बुनाई बनने के बाद मैं डिज़ाइन बनाती चली आऊँगी और ये तीन फंदों का डिज़ाइन भी इसी तरह से एक बार में सादा बुनकर और तीसरी सिलाई पे इसी तरह से ये डिज़ाइन बनाती चली जाऊँगी। तो देखिए उल्टी तरफ़ से कितना प्यारा लग रहा है हमारा ये स्वेटर का डिज़ाइन। आप किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकते हो इसे, स्वेटर, कार्डिगन, लेडीज़ स्वेटर्स, बच्चों के स्वेटर्स में। तो अगर पसंद आए मेरे द्वारा ये प्यारा सा स्वेटर का डिज़ाइन तो प्लीज़ ज़रूर बना कर देखिए। बहुत ही इजी है इसे बनाना। और देखिए ये बीच में हमारा चार चार फंदों से बना है और एक तरफ़ से ये देखिए प्लस होता है और एक तरफ़ से माइनस होता है और बीच में ये तीन फंदों का डिज़ाइन। तो अगर पसंद आए मेरा द्वारा बनाया यह प्यारा सा स्वेटर का डिज़ाइन तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स करना ना भूलिए। धन्यवाद।